नमस्कार दोस्तों 27 कंपनियों ने डिविडेंड की घोषणा की है, उसका वीडियो लगा रहा हूँ।
लेकिन उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। पहली कंपनी का नाम
सार्थक मेटल है। इसकी करंट मार्केट प्राइस दो सौ चौवालीस रुपया प्रति शेयर है। यह एक रुपया प्रति शेयर डिविडेंड देगी और इसकी एक्स डेट 22 दिसंबर है। अगली कंपनी का नाम H M A agro products है। इसकी करंट मार्केट प्राइस छः सौ छियासी रुपया प्रति शेयर है। यह स्प्लिट करेगी एक अनुपात दस की रेशियो में और इसकी एक्स डेट उनतीस दिसंबर है। अगली कंपनी टाटा स्टील है। इसकी करंट मार्केट प्राइस एक सौ तीस रुपया प्रति शेयर है। इसके लिए बॉब का कैपिटल ने टारगेट एक सौ पचास रुपया का दिया है, जो कि एक बहुत बड़ी ब्रोकरेज फर्म है।
इजी ट्रिप प्लानर है। इसकी करंट मार्केट प्राइस सैंतीस रुपया प्रति शेयर है। यह दस पैसा प्रति शेयर डिविडेंड दी है और इसकी एक्स डेट उन्नीस दिसंबर है।
कॉनोर है। इसकी करंट मार्केट प्राइस आठ सौ बयालीस रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग 24 नवंबर को रखी है। अगली कंपनी का नाम स्टैंडर्ड कैपिटल है। इसकी करंट मार्केट प्राइस पैंसठ रुपया प्रति शेयर है। यह बोनस देगी दो अनुपात एक की रेशियो में, मतलब एक शेयर पर आपको दो शेयर फ्री मिलेंगे। इसकी एक्स डेट उनतीस दिसंबर है। अगली कंपनी का नाम कानानी इंडस्ट्रीज़ है। इसकी करंट मार्केट प्राइस आठ रुपया सत्तर पैसा प्रति शेयर है। यह बोनस देगी एक अनुपात एक की रेशियो में और एक्स डेट अपकमिंग है। अगली कंपनी आर सत्यम इंटरप्राइजेज है। इसकी करंट मार्केट प्राइस चार सौ अट्ठासी रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग तेरह दिसंबर को रखी है। अगली कंपनी का नाम अल्फा लॉजिक टेक्नोलॉजीज़ है। इसकी करंट मार्केट प्राइस अठहत्तर रुपया प्रति शेयर है और यह बोनस देगी एक अनुपात तीन की रेशियो में और इसकी एक्स डेट पंद्रह दिसंबर है। अगली कंपनी का नाम संदूर मैगनीज है।
इसकी करंट मार्केट प्राइस एक हज़ार आठ सौ सत्तर रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी बोनस की मीटिंग 18 दिसंबर को रखी है। अगली कंपनी का नाम टी पी एच क्यू है। इसकी करंट मार्केट प्राइस दस रुपया प्रति शेयर है। यह स्प्लिट करेगी एक अनुपात दस की रेशियो में और इसकी एक्स डेट चौदह दिसंबर है। अगली कंपनी का नाम पॉल मर्चेंट है। इसकी करंट मार्केट प्राइस तीन हज़ार दो सौ रुपया प्रति शेयर है। यह बोनस देगी दो अनुपात एक की रेशियो में और इसकी एक्स डेट अठारह दिसंबर है। अगली कंपनी का नाम
एम लक्ष्मी इंडस्ट्रीज है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस पंचानवे पैसा प्रति शेयर है। यह बोनस देगी एक अनुपात पचास की रेशियो में और इसकी एक्स डेट अपकमिंग है। अगली कंपनी एम के एग्जिम इंडिया है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस एक सौ सत्ताईस रुपया प्रति शेयर है। यह बोनस देगी एक अनुपात दो की रेशियो में और इसकी एक्स डेट अपकमिंग है। अगली कंपनी का नाम कफोर्ज है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस पाँच हज़ार सात सौ रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी dividend plus quarter three result की मीटिंग 22 जनवरी को रखी है। अगली कंपनी हिंदुस्तान जिंक है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस तीन सौ पच्चीस रुपया प्रति शेयर है। यह छः रुपया प्रति शेयर डिविडेंड देगी और इसकी एक्स डेट चौदह दिसंबर है। अगली कंपनी का नाम वेदांता है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस दो सौ चालीस रुपया प्रति शेयर है। यह मर्जर करेगी एक अनुपात छः की रेशियो में और इसकी एक्स डेट अपकमिंग है।
साल 2023 में 160 प्रतिशत रिटर्न देने वाली सरकारी कंपनी को मिला 543 करोड़ का ऑर्डर, मंगलवार को शेयर पर रखें नजर। आरवीएनएल शेयर प्राइस सरकारी उपक्रम रेल विकास निगम लिमिटेड आरवीएनएल को Madhya Pradesh metro rail corporation से 543 करोड़ रुपए का एक ऑर्डर मिला है। इस प्रोजेक्ट के तहत इंदौर मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के लिए एलिवेटेड स्टेशन बनाने हैं। आरवीएनएल का 11 दिसंबर 2023 को 4 प्रतिशत की बढ़त के साथ इसका शेयर एक सौ अठहत्तर रुपया पर बंद हुआ। इस साल कंपनी के शेयर ने 160 प्रतिशत का शानदार रिटर्न दिया है। एक हज़ार बिरानवे दिन में पूरा होगा प्रोजेक्ट। आरवीएनएल ने बीएसई को दी गई एक जानकारी में कहा, इंदौर मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के लिए एलिवेटेड वायडक्ट पाँच एलिवेटेड मेट्रो रेल स्टेशन के आंशिक डिजाइन और निर्माण के लिए आरवीएनएल यूआरसी जेवी ने सबसे कम बोली लगाई है। इस ऑर्डर के तहत प्रोजेक्ट को एक हज़ार बिरानवे दिन में पूरा किया जाना है। बता दें कि आरवीएनएल रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित प्रोजेक्ट के डेवलपमेंट, फंडिंग और क्रियान्वयन से जुड़ी है। यह परियोजना के लिए वित्तीय और मानव संसाधन भी जुटाती है। साल 2023 में 160 प्रतिशत रिटर्न। आरवीएनएल के शेयर निवेशकों को शानदार रिटर्न दिया है। एक महीने में शेयर चौदह फीसदी चढ़ा है, जबकि छह महीने में इसमें चौवालीस प्रतिशत की तेजी आई है। इस साल शेयर ने अब तक 160 प्रतिशत का रिटर्न दिया है। एक साल का रिटर्न एक सौ बावन फीसदी रहा।
अब अगली खबर, आईपीओ से कमाई के लिए हो जाएं तैयार, इस हफ्ते खुलेंगे पांच कंपनियों के आईपीओ, निवेश से पहले जानिए पूरी डिटेल्स। अपकमिंग आईपीओस, अगर आईपीओ से कमानी कमाने का मौका चूक गए हैं तो आप परेशान ना हो। इंडिया शेल्टर फाइनेंस और डोम्स इंडस्ट्रीज समेत कुल पांच कंपनियां इस हफ्ते अपना आईपीओ लाएगी। जिन तीन कंपनियों के आईपीओ इस हफ्ते खुलेंगे उनमें आईनॉक्स ग्रुप के इकाई आईनॉक्स इंडिया, जयपुर की खुदरा आभूषण कंपनी मोतीसंस ज्वेलर्स और मुंबई की सूरज एस्टेट डेवलपर्स हैं। संयुक्त रूप से इन कंपनियों के आईपीओ से कुल 4,200 करोड़ रुपए की राशि जुटाई जा सकेगी। पिछले महीने 10 कंपनियों का आईपीओ सफलतापूर्वक पूरे हुए। पिछले महीने आईपीओ लाने वाली कंपनियों में टाटा टेक्नोलॉजीज भी थी। यह लगभग दो दशक में टाटा समूह के की ओर से आईपीओ लाने वाली पहली कंपनी थी, जिससे पहले 2004 में समूह की टाटा कंसल्टेंसी का आईपीओ आया था। नवंबर तक 44 से ज़्यादा आईपीओ आए। भारतीय आईपीओ बाजार में चालू वित्त वर्ष में नवंबर तक 44 से ज़्यादा इशू लाए गए हैं, जिनके माध्यम से करीब पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए जुटाए गए हैं। आनंद राठी एडवाइजर्स के निदेशक और इन्वेस्टमेंट बैंकिंग सेगमेंट के प्रमुख ईसीएम वी प्रशांत राव ने आईपीओ बाजार में पिछले कुछ सप्ताह में बढ़ती गतिविधियों के लिए कई कारकों को वजह बताया है। इनके अलावा केंद्र में सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी की हाल में संपन्न विधानसभा चुनावों में जीत से निवेशकों की धारणा सकारात्मक हुई है। तेरह दिसंबर को खुलेंगे ये दो IPO. Affordable home finance company India Shelter Finance और पेंसिल निर्माता डोम्स इंडस्ट्रीज के आईपीओ तेरह से पंद्रह दिसंबर तक आईपीओ के लिए खुलेंगे। दोनों कंपनियों ने बारह सौ बारह सौ करोड़ रुपए जुटाने का लक्ष्य रखा है। आईनॉक्स का आईपीओ चौदह दिसंबर से खुलकर अठारह दिसंबर को बंद होगा। इसके अलावा मोतीसंस ज्वेलर्स और सूरज एस्टेट डेवलपर्स के आईपीओ 18 दिसंबर को खुलकर 20 दिसंबर को बंद होंगे। इंडिया शेल्टर फाइनेंस के आईपीओ 800 करोड़ रुपए के नए शेयर और 400 करोड़ रुपए के बिक्री पेशकश ओएफएस शामिल होगी। कंपनी ने आईपीओ के लिए प्राइस बैंड चार सौ उनहत्तर से चार सौ तिरानवे रुपया प्रति शेयर तय किया है।